जारा होता है जैसे क्लाउद सोड तो बांस लुकंट पर अधिया कि आपका प्रोथ बांस और डिग बांस तक बाहर निकला तिए तो सामान ये बाहर की तरफ गिर दिया वह और भी आपका पानी है यह जो हवा है वह इधर डारेक्शन में भाग रहा हुता यह हिल रहा होता है बहुत जबर जबर तरीके से तो भी आप उसको क्या वह होता है टर्ब्यू लेंक्स एंडिक्तव बनता है इस तॉर बीजमेंट अभी क्या हुआ थोड़े दिल देखा वा पैगासस के लिए करी लोग के फॉर्टेप किये तो लोगों पैदासी तरह से हरसे अमेरिकन सैनलक्स यहां निकलते जा रहे हाला आपको भाग रहा होग गारे भाग रहे कि उनको ना दिया जाए यान जिनलिस्कों भी मारा गया वोगा दाणिश सिंदगी को फ ISIS तो यहां पर क्या होगा यहां पर टर्मॉइल पैदा हो जाएगा अफगानिस्तान के अंदर अगर कुछ जल्दी नहीं किया गया था यह देखो इंडियन के अंदर क्या हूआ सब्सक्राइब करें हैं क्या के क्या इस को अधो पिल्स इंडिया कि रेलेश्ट है पूरी दुनिया पूरी जो साउथ एशिया इसकी पूरी पॉलिटिक सिस्टेम कर रहा चुकी है और यहां पर आपस में जो देश हों के अंतर तनाव आ चुका है मतलब कि एक दूसरे को वह अग्रेसिबली क्या करें डिफेंड कर रहे हैं एक दूसरे को प्रती वह इसको देखेंगे बैठा तर्मिलेंट क्या होता है तर्मिलेंट का मतलब होता है कि बाई जब आपके उसमें बहुत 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 हो जाता है जब सुच्विशन कैसी बन जाती है हिलने वाली सुच्विशन दिखाई है वह पॉफेक्ट सुच्विशन को अंडस्टैंड इस यहां पर देखो इसका नाउन भी होता है तैट इसका नाउन होता है तर्बिलेंस पहला एक्जाम पर देखो इट हैस बिकम अपैरेंट बैट अफगानिस्तान विल्टी इन टर्बिलेंस आफ्टर दा विड्रॉल अपैरिकन फोर्स जैसे वहां से अमेरिकन फोर्स निकलेंगी वहां पर क्या होगा वहां पर वाइलेंस शुरू हो जाएगी जो पुरा देश है उसके अंदर पुरा द इशू उठा इसने पूरी इंडियन पॉलिक्स को क्या कर दिया पूरी इंडियन पॉलिक्स को इसने हिला करके रख दिया नेक्स्ट इवेटा एंटेगोनिस्टिक बेहेवियर ऑफ चाइना हैज क्रियेटेग टर्बिलेंस इन होल साउथ इसिया अब देखो चाइना हमारे बढ़ती अक्रेसिव हो गया वह में आंके दिखाएं लगा हमारी तरी को क्या करने लगा तो उससे क्या हुआ कि पूरी जो साउथ इक्षय की पॉलिक्स है उसमें गड़बड़ा आता गी कैसे है गड़बड़ी हमने क्या का हमने जपैन के साथ दोस्टी कर ली हमने ऑस्ट चला यह चैन फर्मार्स वाइलन फ्रमर्स कैशे प्रम स्टीड सेओ वैड़न फार्मर्स वी ड ağज सवा शै। सेफरन फ्लैग ओन रेड फोड दूरिंग दाट ट्रैक्टर रेली तो अपना कैसा सैफरन को में तुम शमचती हूँ ना भगुवा रंग जैसा योगी जी पहनते हैं तो उन्होंने क्या क्या kid?, फ्लै लगादिया प्रत्रिक्स पयता किया…. तर और भुल तर को बूल किया जाने पर हमने क्या किया एक मयंड़ को थोड़ा साय परिशान कर दिया और उसने क्या वहांर प्रक्रति अधरस्पीद बन गया उसने हम अने लगा आग जाएगा वो हमारी तरफ उल्टा आने लगा तो जैसे टर को बुल किया वो क्या हो गया वो टर्बुलेंट बन गया वो हिंसक बन गया क्या वर्ट समझ में आया आगी जी बात समझ में तो बच्चे आप मुझे यूज करके बता सकते इसको कोई बच्चा जो बता दियो उसके की बाद त्रबिलेंट को मैं ऐसे सकतका हूं में एःवे स्टेशन अपर टिकेट वेगार आपको नहीं मिलते हैं भगदर मत जाती हो वहाँ पर तो तुम हां पर भी इसका ही उसका सकते हो गौट है एक छोपी सी स्टोरिय तुम्हें बताने के लिए सब से पहले इस वर्ड को समझ दो इस वर्ड का मौता अबेंडन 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 मीनी छोड देना अकेले छोड देना पौफेक्ट इग्जाम्पल दे रहा है यह बार अब समझ पहा जाएगा बच्चियां की बेटिया भी लोग उन्हों पो छोड़ जाती है उन्होंस बासमझ में तो जाते हैं अबेंडेंड बेबी क्या वह तुनको अबेंडेंड बेबी अच्छा साओध कोरिया के अंदर भी चीज देखने को मिली यह बाई जो लड़कियां हो जाती है उन लड़कियों को लोग क्या करहें पर फूरेदान पर फूर्ड जारें तो वहां पर यह आगने जो की एग विंडो लगी हुई है जिसको वह आता था बेबी बॉक्स जिसको बच्ची नहीं चाहिए वो इस बॉक्स को खोलती है इस बॉक्स को उस तरफ कुछ भी दिखना होथा तो ने को कर्टेन लगा हुआ है आ करके वह अपनी बच्ची को रख जाती है और इसको बंद कर अगे देवों के तुम्हें पता लग जाएगा इस तरह से उन बच्चीयों के निकाल लेती ही जब ख़ड़े तो तरफ बच्ची को अंदर ले रहे अपने और फनीज के अंदर आई बात समय बहुत एचा है नीशेटी में के तुआ रहे हैं तो अबेंडन के कई सारे मिनी होत लोग जहां पर लोग नहीं रहते वह निरजल स्थान बन जाते ही अब अब क्या है जो आपके बॉर्डर एंड़ियां होते हैं बॉर्डर नहीं रही हैं सरकार की क्या tactics होती है लोग नहीं रहेता तो होगा क्या यहां से लोग आएंगे और हमारे देश में यहां पर गाउं बसे होगे तो किसी की हमत नहीं है कि वो हमारे देश के अंदरा आ जाएं यह क्या काम करते हैं ते वार इज़ा इंफॉर्मर की तरह काम करते हैं चाइना की बात समझ में आई तो चाइना ने क्या किया जो भी उसके बॉर्डर से हैं इंडिया से लगते हुए वहां पर लोग नहीं रह रहे थे पूंचाहियों पर बसे विए गाउं है तो उसने क्या किया जो अपने रेटायर्ड ऑफिसर ह क्या से विलेजेज अबेंडेंड विलेजेज जहां पर कोई भी नहीं रहता जैसे मैं तुमें जपैन के बारे में कुछ बताता हूं अभी एक्चल में है क्या जपैन के अंदर लोग वरकाहली हो चुके वह सिर्फ काम करते हैं तो क्या हुआ जो गाउं थे वह गाउं से श अबेंडेंड विलेजेज यह मैं तुम्हारे लिए स्लाइड बना करके लायों लेकर आपकी है उसको आपने छोड़ दिया कोई मिशन है जैसे किसी को रेस्क्यू कर रही वह रेस्क्यू ऑपरेशन में आप बीच में छोड़ देते हो तो उसके लिए भी क्या यूज करोग पहला देखो अबेंडन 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 तुम बच्चों के बात समझ में नहीं होगी मैं धर्ड़ फर्म के अड्यक्टिव की तरह कैसे यूज कर रहा हूं मैं औरडी तुम्हें बता चुका हूं जैसे बात समझना तुम जिस इस्टिट्यूट में आते हो उसको बोल इंग्लिश सीखनी है अच्छा रही हम तो क्या पढ़ाते ही हम तो स्कोकन इंग्लिश पढ़ाते ही अच्छा स्कोकन दो भाई धर फॉर्म है फिर तुम कैसे इसका यूज कर रहे हूं देखो अगर तुम्हें किसी एड्जेक्टिव के बारे में जानना होता है तो तो में अच्छा में जानते हो वाट के जरी तुमारा फेवरेट भी है बता देता हूं हूं वही है एन इंटेलिजेंट अफ उतियु वह किसकी की तरव काम करती है वह एड़ेक्टिव की तरह काम करती है जब तुम्से कहता हूं कि भ हुआ कि बनल्स स्वाई एद जब आ डीजयो ऑन और जखोड़ते ना तो एडन तक शोड़ा हुआ अबेंटनेंट गहां तो क्या हो गया छोड़ा हुआ कैसा विलेज छोड़ा हुआ विलेज तो मैं एडिक्टिव के रूप में इसका यूज़ कर लेता हूं तो पहला एक्जाम्पल देखते हैं अबेंटनेंट दा कार जस्ट आउटसेड दा सिटी अबेंटनेंट का मतला उन्हें छोड़ दिया किसको कार को पहले बेंट को लूटा और पिर कार को छोड़के चली गई फिके नेक्स देखते हैं किसी काम को अधूरा या उद्देश्चे की प्राप्ति के बाइन छोड़ा अरड़ी बता चुका हूं किसी ऑपरेशन को बीच में रोग गेना जैसे की यह चैंबल लेखा हुआ है था सब्सक्राइब दो दिन के बाद में क्या गया उनको छोड़ दिया उस मिशन को बोले उनको खोजा नहीं जा सकता इतना बड़ा समुद्र है तो उसको छोड़ दि ईसमार्टी का अधार?... उन्हों ने क्या किया ठाउ उन्होंने स्मार्टी का प्रोजक च्टार्ट यह लेकिन स्मार्टी इसन 35 फोगो फिये कि यह लोग प्रहींग ही और जिसको शीँस हो प्रही का हो जाएगी तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने इस आइडिया को अबेंडन्ट कर दिया. अबेंडन्ट आइडिया. एसा आइडिया जिस पर आपको काम नहीं कर रही है. चलो जी. As you know, Japan is called country of olds. That's why hundreds of abundant villages abandoned. Sorry, मैं बहुत बढ़ी गरवर होजाएंगी. Abundant villages are found at countryside because people have either died or left forward. Japan के अंदर तो मैं बहुत सारे villages मिलता हैंगे, जो abundant है. जो छोड़े जा चुके हैं, बिलकुर इंडर्जन हैं, कोई लोग आपर नहीं रहते ही. The villages of Himalayas and Utrakhand are becoming abandoned because natives are migrating to metropolitan cities for work. तुम देखो, Himalayas के अंदर जो गाउं हैं, वो कैसे बनते जा रही? वो भाई, abandoned बनते जा रही. क्यों बनते जा रही? जो वहाँ पर लोग हैं, यहन लोग हैं, वो सारे metropolitan city में आते जा रही? क्यों उनको भाई खानिकल रोटी चाहिए, रोटी में लेगी बड़ी सपीज में, तो यह जो आपके villages हैं, यहां से दिन पढ़ती दिन लोग निकलते जा रहें, और यह गाउं कैसे बनते जा रहें? निर जन, निर मिन्स नहीं, जन मिन्स लोग, अब वहाँ पर कोई भी ल इप्सेम्, मतलब की बच्च्चों का जा वलियाता है, उनको पूरे नापर छोड़ जाते हैं, या उनको कहां पर छोड देते हैं, ओस्मिटल की छोड़ कर निकल जाते हैं, इसका जा है है, अब बंधन अब उससमें सारे बंधन कर दिये, यहीतों अब सारे बंधन कर अब हमारे कुछ लोग ऐसे हैं जो इतने अमीर हैं अब यह देखो उनके पास अपना चार्टर्ड प्लेन है और गाड़ी के देखो महनी वाली है ठीक है तो कहने का अगा कुछ लोग होते हैं बहुत हमी उनको बोलते हैं आफ्लुएंट वट भी को दोस पीपल दोस पीपल आ हदुए तो लोगों तो लोगों को बोले जाता है क्या क्ला कीए ऐर जो जैइफ पाई जैफ बैजस वीजर्ट challenges जैफ बैजस जैफ बैजॉर्पि ख्रेंश अपनी कंपनी बना रह एक ब्लु ओरीजन स्ट्रफिंड प्रप्पी क्या है यह आपको स्पेस में ट्रेवल कराती है तो आज ने शौक लग चुका है वह नया शौक क्या है दुनिया में दुनिया में अब यह गूम्पने बाइस पेस में जाकर और श्वेस जाने की कोश्ट क्या दें तक्रीबां 2,5,5 अमेरिकन डॉलर्स धायलाख अमेरिकन डॉलर्स और सिंगल सीज देते हैं ठीक है तो इनको बोलते है आफ्लूइंट वट डूबी कॉल देट आफ्लूइंट यह जो अमीर लोग होते हैं इनको बेटा आफ्लूइंट बोला जाता है जिसकी स्पहलेंग है आ अ-फ-ल---------------------- मतलब कि अमीर लोग जो के रिच हैं उनको ये बोला जाता है रिच का स्नोरी में आप इसको बोल सकते हैं अभी ये चार लोग कहां पर गए थे ये जैफ बेजॉस के साथ में गई थे अभी यूनिवर्स में मुझा लगता है ये जैफ बेजॉस का भाई है ठीक है ये 70 साल की हैं और ये भी गएक वैटी तो क्या दिखना चाते थे ये मात्रा 18 साल की और ये 70 साल के तो पुरी दुनिया बदल रही है और ट्रेवल करने के जब आब तक तुम दुनिया देख रहे थे अब तुम यूनिवर्स तेखो एक तो अमिर लोगों का एक एक नया शॉक है यहां आक्रॉस दा इंडिया पूरे इंडिया से कुम ब chickens निकाल दो ऑ फिरंट न कना या वह लिग दुप अगर भाई दूसरे पॉंट और व्यू से सोच हो अगर अमीर लोग अफ्लुएंट लोग मदद करें गरीबों की तो क्या बैगिंग कुदी खतम नहीं हो जाएगी तो सुप्रीम कोट ने क्या सजेशन दिया बैगिंग इजा सोचल इविल एंड आफ्लुएंट पीपल क्या ह confian को सब्जेट और कटी वितन अद्र विर्श के इनदर बढ़ें बने का देकार होता एक और मूझेंट यह नाउन को गिया यह सब्जेट्री में दeeखोगे यह अपियों व्युम्त देखोगे यहान की देखोगे या object की फॉर्म में देखो कि बाकी फॉर्म में मिल सकता है, subject complement में भी यह मिल सकता है, लेकिन मेली अभी तुम्हें बताने के लिए subject और object की फॉर्म में मिलेगा, देखो, Recently Supreme Court has said that, bagging is a social evil, so affluent people of society should help under previous section of society, so this problem can be extrafated than banning it, अब देखो, वह क्या रहा, ban करने के बजाए, यह अमीर लोग इनको support करें, यह खुद बाखुद इंडिया से बाहर हो जाएगी, Affluent nations should say technology with under previous or under developing and developing, so that emission of CO2 can be curbed, क्या कहा रहे हैं, कि जो अमीर अमीर देशें को क्या करना चाहिए, इनको अपनी technology अच्छे technology है, वह share करनी चाहिए, किसके साफ में share करनी चाहिए, गरीब देशों के साफ में, ताकि किसको बटाया जा सके, CO2 को बटाया जा सके, let's understand, Investment in human development makes a country affluence, अगर भाई तुम अपने देश के लोगों पर पैसा कर्च करते हो, मतर कि हम अपने देश के बच्चों को क्या करें, हम अपने देश के बच्चों को अगर पढ़ाई, लिखाई, तो क्या करेंगे, आगे चलके हमारे देश को वह अमीर बनातेंगी, तो जो real investment हो अपनेशा अमीर होती है, गौट इट, चलो जी, आगे बढ़ जाते हैं, यहां पर कह रहा रहा है, नेक्स बैबेटा, affluent countries should provide free covid vaccines to the poor countries so that corona can be uprooted, अब देश के आप उनके पास तो अपोड़ी नहीं कर पा रहे हो तो corona vaccine, तो अमीर देश को का चाहिए, उनको vaccine दो, क्योंकि ए रूट, रूट से निकालना है, ठीक है, तो बेटा, अब रूटिर अगर इसको करना है, तो अमीर देशों को चाहिए, कि वो गरीद देशों के साथ में क्या करें, उनको भाई, वो covid vaccine दे, अब देखो मेंने, traveling to space is the new destination for affluent of the world, Sir Blue Origin, which has got 600 bookings of the rich to travel beyond earth, तो मैं तो एक बात सुन पास, Jeff Bezos के Blue Origin के पास, कि हमें space में जान, 600 लोग तर ऐसे हैं, जिन हमें तो जाएंगे भाई, उन्होंने प्वी शीट book करा चुकी, और ये जो company Blue Origin, 2023 से शुरू भी कर देगी ये वाली चीज, हर साल, 100-100-200 लोग आप जाया करेंगे, space में भूमने के लिए, तीन बहुत समझे लोग, तो अब देखो, traveling to space is the new destination for affluent, और affluent, जो अमीर अमीर लोग है ना, इनकी नई destination का है, इन सब का ग्वाब है, भाई, आप तो गोमना है हमें, space में, ठीक, अब यहां पर देखो, आफ्लू, किसी आफ्लूएंट को भी पकड़ सकता है, भाई, फ्लू है, बिमारी है कोई, वो तो भाई, किसी आफ्लूएंट गरीब को पकड़ सकती है, और अमीर को भी पकड़ सकती है, तो इसका नेमोनिक्स क्या है, इसका नेमोनिक्स है, आफ्लू, किसी आफ्लूएंट को भी पकाड़ सकता है बाते समझ में आ रही है इसके बाद की बाते करते ही इतने सारे इनको बहुत सारी मात्रा में है और यह देखुए ऑस्ट्रेलिया की कोल माइन से बताव यह दुनिया कर सबसे आज की डिप में प्रेशियस जो नेच्रल सोर्स है वह आपका यूरेनियम हैं यूरेनियम इस फांद इस और यूरेनियम जाता है और यह उसके अंदर बहुत ज़्यादा गर्म होता है इंडिया में बहुत कोल है इंडिया इंडिया कोल है उसके थोड़ी से लो है इन कंपैरिजन ऑफ ज़्यान कोल के बिक्षामिय तो जब कोई चीज तुमारे पास काफी मात्राम होती है देखना पड़े गए मुझे ठीक है मैं देख लेता हूं इसको इपार यह इसका मतलता है कोई चीज जब आपको काफी मात्रा में आपके पास मौजूद है अबंडेंट का मतलब क्या होता अबंडेंट का मतलब काफी ज़्यादा तुम देखो मैं तुम समझाता हूं एक बाफ मतलब कंट्री है उस कंट्री के पास में बहुत सारे नेचरल रिसोर्स हैं अब उनको क्या बोलेंगे अबंडेंट नेचरल रिसोर्स क्या बोलोगे अबंडेंट इंडर्स्टी से पूरा माल बनाके दुनिया में बेच सकते हो तो तुमारे जो नेचरल रिसोर्स हैं डे कांट वी इतलाइड विदाउट ब्रें बिना दमाग यूज नहीं कर सकते जैसे तुमारे पास तामा पड़ा हुआ है तामा कितना रिच मतीरियल है उससे तुम्हें दुनिया से लहा लिया उससे गारिया बनाई मशीनय बनाई और दुन्या को बेच दी माकर मुद्धिया साद्शाव में दनिया के सबसंवOOOO और जिनके पास natural resources हैं तुम देरा सोच जो दल्व countries हैं जिनके पास तेल ही तेल पड़ा हुआ है यह सिर्फ आपस में लड़े जा रहे ही ठीक है वो उसको मार रहा है बजाए उनके पास brain होता उस तेल को निकालते मुझे प्राइस में मार्कित में बेचते काफी पैसा बनाते सु इंडिया के अंदर नौजवान कितने हैं परचूर मात्रा में जितने चाहिए उससे भी ज्यादा तो क्या को गए इंडिया है अबंडेंट यंग पीपल इंडिया के अंदर बहुत सारे अबंडेंट यंग पीपल ने इसके कुछ इंद्धान देख लेते हैं दर नेशन इनके पास बहुत जादा पड़ा हुआ है कितने अभी निकालो अभी बहुत पड़ा हुआ है और इसका जो अना नाम क्या हुता है इसका नाम होता है अबनेंट इंडिया के पास क्या है को ली वोल पढदा होएं heroic कोल हों इसं के पास मैं ओम सो इंडिया की विज़ी की वहीं की कुल से बन रही है है महां से पोल आता है तुल बिस फिर फ्री बिशिभी है थी बित के वुठuno है था हृ। Now a days, abundant material is available for learning any language. तुम कोई भी लेंविज़ सीख लो आज की देट में. Whatever you want to learn, you can learn that through YouTube or any other medium. Books available है. So, abundant material का मतला होता है, काफी सारा material जो की available है, काफी मार्थरा में. चलो जी. Institutes for the preparation of competitive exams are available in abundance in Delhi. Delhi के अंदर जाओ, एक से एक, एक मार वो दस हैं. इतने सारे institute से किसकी preparation के लिए? competitive exams की preparation के लिए. इसका mnemonics देख लेते हैं. अब डेट, अब मेरी गाड़ी में भरपूर मात्ता या काफी, काफी सारे dent है. यह देंट लिखा हुआ है. अब मेरी गाड़ी में बहुत सारे dent है. abundant. क्या लिखा हुआ है? abundant. तो हमने दो वर्ट सी कही. एक सी कहा हमने abundant. क्या सी कहा? abundant. और दूसर क्या सी कहा? abundant. उसके आगे बढ़ना शुरू कर देते हैं. बेटा, एक होती बिग. यह क्या होती है? बिग. ठीक, जैसे मेरा पिग. लेकिन कुछ हैसी चीज़े होती है, जो होती है विशाल, बहुत बड़ी. जैसे की the statue of unity. The statue of unity. मतलब किए जो statue of unity है, यह बहुत विशाल है, बहुत बड़ा है. अब यहां पर तुम्हें और भी चीज़ बड़ी देखने को मिले कि अब तुम्हें समझ में आएगा कि कितना बड़ा है statue of liberty. अब तुम देखो, यहां से इसका comparison करो कि कितना उंचा है. जब बहुत बड़ी होती है, कोई बहुत चीज़ बहुत ज़्यदा विशाल होती है, that is called colossal. colossal भी होता है कोई चीज़ जो बहुत ज़्यदा विशाल है. यह देखो डैम जो तुम देख पा रहे हो. और यह देम का एक हिस्सा है, तो मैंने को कुछ बड़ा डैम नहीं है, यह देम का एक ही पार्ट होता है, ऐसे चानिस चानिस पार्ट भी पाई आते हैं एक डैम के अदगा, ब्रह्म पुत्त्रआ पर दुनिया का सबसे बड़ा डैम जा रहा चाहिना है, दुनिया का सबसे बड़ा डैम उस सीOW मुझद होगय है को बहुता है इससको तुम क्या मेलोगे, कोलोश ली २े शिंगत है कर और आ अचाल रह Information,cod Die. सब्सक्राइब कर रहा है चाइना इस प्लैनिंग तू मेट अलसल डैन और ब्रह्म पुत्रा विच एंडिया अब बात लगाओ इतना बड़ा विशाल डैन बना दिया जाए कि इसको पर ब्रह्म पुत्रा के उप्पर और मानलो बारिस इंडिया में पढ़ रही है अभी देवो कितनी बारा आरे इंडि उसने का पानी खो दो यहां से सारा पानी बनें कैसे जाएगे सेन अर और इस तरह इस तरह से डेंब बनाया गत अडिया इक तो थेज़ी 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 तो इस कोलेसरल डैन इंडिया नेट जेते हैं फोलेसर आरे ने कॉलिशन पॉपुएशन ज सब्सक्राइब देन What is the meaning of impart? The meaning of impart give, किसी को कोई quality देना, जैसे कि तुमारे स्टर क्या कर रहे हैं, वो तुमारे इंपर्टिंग दार देना, मोमी पापा क्या करते ही, हमें ethics देते हैं, हमें संस्कार देते हैं, इंपर्ट करते हैं, तो इंडिया की जो विशार पॉपलिशन तुमें बोर्ज दिख इंडिये यह तुमारे लिए क्या हो सकती है, अगर तुम इनको क्या कर दो, अगर तुम इंको स्किल देदव, अगर तुम एजूकेट कर दो, तो चर्ड हो जी, अब मैं तुम्संत्याने के लिए इसमें अभी है, लेकि मैं सीधे इस्ता निमोनिक्स बता देता हूँ, करते ही ज़ी करते ही ये जो तुम्हें बड़ी पजल दिखरी है कोयल करते कि सो सरख करतेगी कोयल सब्सक्राइब कि इसका मतर्थ समझ में आरा है नहीं है थीक है जैसे कि खाना खा रहे है यहान कर देगी को क्या कर देगी सब्सक्राइब explained मि 2 किव तुम को अगरे पोडी पिलू दाँ करी पिलू दाँ करी है? हाई क्यानकि मैं थोड़ा साथ 2 निट रूखने के बारत है यह पगड़ाई बैटा यह ज़िए तुम डॉनों वैक्ति देख रहे हो तो एक्टने में दोन मैमा एक्ती सबते परें करें डॉकर एपी जी बात करोंगा डॉकर एपीज अब्धूर कलाम जी की बात कर दो डॉकर एपीजा अपड़ुका की इनके साथ जी लगाना जरूड़ी है क्यों कि यह बहुत इमान पस्कानीट और इन का ता इनके बहुत सारे बहुत सारीजानी है अब घर में जगा लिए थी बैठ के पढ़ने को घर में जगा नहीं है तुम्हारी मम्यें पर तुम से क्यादर पढ़ते हो इसे जा बेटा बहुत समान ले आना तुमका अगर मम्य या तो पढ़नोंगा या समानोंगा